Hi everyone, welcome to Navneet IAS Academy. So हमने यहाँ पे जो है class 7 की NCERT का हिस्ट्री का कोर्स जो है वो हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं आज, राइट। एंड इस बुक का नेम है our past part 2। And इसमें हम जो है हमारी Medievalhistory के बारे में पढ़ेंगे, हमारा जो मीडिवल पास्ट है उसके बारे में पढ़ेंगे। सो, आज हम जो है चैप्टर नंबर 1 इसका स्टार्ट करने वाले हैं। तो 1000 ईयर्स के बीच में जो है क्या-क्या चेंजेस हुए थे, अ, 700 CE से लेके, अ, 1700 CE approximately, right, 1700 CE approximately जो है इस टाइम पीरियड के बीच में जो है क्या-क्या चेंजेस यहाँ पे होते हैं उनके बारे में हम जो है कवर करेंगे। Okay, so, uh, this is the link of our Telegram channel. तो इस पे आपको जो है डेली जितनी भी, uh, यहाँ पे क्लासेस होती हैं उसका जो पीडीएफ है, free pdf जो है वो आपको वहाँ पे मिलेगा। And the Hindu and Indian Express, right, the Hindu and Indian Express की जो डेली न्यूज़ आर्टिकल्स होते हैं उसकी इंफॉर्मेशन भी जो है वो आपको यहीं पे मिलेगी। एंड इस चैनल का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है एंड डायरेक्टली वहाँ पे जाके आप इसे फॉलो कर सकते हो, right. So, uh, let's start the chapter number 1, that is the tracing changes through a thousand years. तो अब क्या होता है, न्यू एंड ओल्ड टर्मिनोलॉजीज। तो हमारा जो एंशिएंट पास्ट है, राइट, हमारा जो एंशिएंट पास्ट है उसमें कुछ टर्म जो टर्मिनोलॉजीज होती हैं या फिर जो हम बोल सकते हैं कि कुछ वर्ड्स जो होते हैं वो हम यहाँ पे यूज़ किया करते थे। तो अब ये क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या मिडीवल पीरियड में भी जो है वही वर्ड्स जो है किसी चीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए यूज़ किए जाते थे या फिर जो है वो वर्ड्स यहाँ पे चेंज हो जाते हैं मिडीवल पीरियड में, क्योंकि हम देख रहे थे कि यहाँ पे कई सारे चेंजेस हो रहे थे सोसाइटी में। तो सबसे पहले यहाँ पे टर्मिनोलॉजीज की ही बात कर लेते हैं। तो यस, ऐसा हुआ था, जो वर्ड्स हम जहाँ पे जो है किसी पर्टिकुलर चीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए एंशिएंट पास्ट में यूज़ किया करते थे उस वर्ड का जो है मिडीवल पीरियड में मीनिंग जो है वो चेंज हो जाता है, तो वो किसी और चीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए यहाँ पे यूज़ किया जाता था। ओके, तो ये भी चेंजेस यहाँ पे आते हैं। सबसे पहला जो चेंज है वो यही आता है। Okay, so if the context in which the information is produced, तो यहाँ पे हम रिटन फॉर्म में ही देखते हैं कि हमें जो है हमारा रिटन फॉर्म में जो कुछ टेक्स्ट होते हैं हमारे पास वो हमारे लिए सोर्सेज बनते हैं हमारे पास्ट के बारे में जानने के लिए। तो अगर जो है, अ, वो उसी सोर्सेज जो है, राइट, उनमें जो है अगर यहाँ पे चेंजेस आ जाएं, राइट, तो जो है हम जो है उसमें हमें काफ़ी सारी प्रॉब्लम भी होगी। तो उन चेंजेस को समझना हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। So if the context in which information is produced changes with the time, then what about the language and the meanings. तो यहाँ पे जो है यहाँ, अ, जो तरीके होते हैं, जैसे कि एंशिएंट पास्ट में जो है पास्ट को जानने के लिए जो सोर्सेज थे वो जो है कुछ और सोर्सेज यहाँ पे यूज़ किए जाते थे। मिडीवल पीरियड में भी जो है यहाँ पे कुछ और सोर्सेज जो है वो यहाँ पे यूज़ किए जाते हैं। तो ये सोर्सेज क्यों यूज़ किए जाते हैं? इंफॉर्मेशन को एक्वायर करने के लिए। तो अगर ये सोर्सेज यहाँ पे चेंज आते हैं, चेंज होते हैं यहाँ पे, जिसके थ्रू हम जो है हमारे पास्ट के बारे में जानते हैं, तो जो वर्ड्स यहाँ पे यूज़ किए जाते थे किसी पर्टिकुलर चीज़ को डिस्क्राइब करने के लिए, वो भी यहाँ पे चेंज होते हैं। जो लैंग्वेजेस होती है वो भी यहाँ पे चेंज होती हैं। ओके, सो जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स होते हैं उन्हें जो है हम देखते हैं कि वो वेराइटी ऑफ लैंग्वेजेस में जो है वो हमें मिलते हैं and which have change considerably over the years. तो ये जो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स है वो ओवर द ईयर चेंज भी होते हैं। ओके, जैसे कि हम एग्जाम्पल ही ले लेते हैं, जो पर्सियन लैंग्वेज थी, जो मिडीवल पर्सियन लैंग्वेज थी, for example is a different from the modern Persian. तो जो पर्सियन लैंग्वेज आज हम यहाँ पे पढ़ते हैं, राइट, वो जो है मिडीवल पर्सियन लैंग्वेज से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। जैसे यहाँ पे टाइम पीरियड चेंज होता है तो जो लैंग्वेजेस है वो भी चेंज होती हैं। तो इन चेंजेस को भी यहाँ पे समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर हमें जो है एक करेक्ट इंफॉर्मेशन को एक्वायर करना है तो। Okay, so the difference is not just with regard to the grammar and vocabulary. ऐसा नहीं है कि लैंग्वेज की ओनली जो ग्रामर है एंड या फिर जो वोकेबलरी है वही चेंज हुई है, तो जो मीनिंग्स है वो भी यहाँ पे वर्ड्स के चेंज हो गए हैं। तो हम एग्जाम्पल यहाँ पे ले रहे हैं the word Hindustan. Okay, Hindustan word जो है उसका मीनिंग यहाँ पे एंशिएंट पास्ट में या फिर मिडीवल पीरियड में कुछ और था। तो आज हम हिंदुस्तान वर्ड जो है किसके लिए यूज़ करते हैं? हमारे इंडिया के लिए जो है एक पॉलिटिकल बाउंड्री को दिखाने के लिए हम हिंदुस्तान वर्ड का यूज़ करते हैं, राइट। बट जो है यहाँ पे अगर मिडीवल पीरियड की बात करें या फिर एंशिएंट पीरियड की बात करें तो उस समय में जो हिंदुस्तान वर्ड है उसका मीनिंग कुछ और था। Okay, so when the term was used in the thirteen century, अगर थर्टीन सेंचुरी की हम यहाँ पे बात करें, ओके, तो मिनहाज ए सिराज जो कि एक क्रोनाइकलर थे, राइट, जो कि पर्सियन लैंग्वेज का यूज करके उन्होंने कई सारे टेक्स्ट भी लिखे थे, तो मिनहाज ए सिराज ने जो है हिंदुस्तान वर्ड का यूज किया था, बट उनके हिंदुस्तान वर्ड का जो मीनिंग था वो कुछ और था। ओके, उनकी जो पॉलिटिकल बाउंड्री जो है हिंदुस्तान वर्ड की वो कुछ और थी। आज हम पूरे इंडिया की यहाँ पे बात करते हैं, बट उस समय में हिंदुस्तान वर्ड का जो मीनिंग था वो ये था, वो ओनली उसमें पंजाब, हरियाणा एंड जो गंगा एंड यमुना के बीच में जो लैंड्स यहाँ पे पड़ती हैं, जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है हमारे भारत का, राइट, उसी एरिया को जो है वो हिंदुस्तान, उसके लिए जो हिंदुस्तान वर्ड वो यूज करते हैं, right. So he used the term in a political sense for the lands that were the part of dominion of the Delhi Sultan. तो वो जो है जस्ट उसी एरिया के लिए, उसी लैंड के लिए ये वर्ड यूज कर रहे हैं जो कि दिल्ली सुल्तान का एरिया हुआ करता था, राइट, उसको जो है वो हिंदुस्तान बोलते हैं।
सो हाउएवर अभी जो है इसमें तो दिल्ली सुल्तान के समय में जो है ओनली यही एरिया इसमें इंक्लूडेड था, जैसे Punjab, Haryana and Ganga and Yamuna के बीच की जो लैंड्स होगी। तो बाद में दिल्ली सुल्तान का जो एरिया था, राइट, तो वो तो बढ़ता भी है। दिल्ली की जो सल्तनत है, सल्तनत का जो एक्सटेंट है वो तो बढ़ता भी है, क्योंकि दूसरे एरियाज को भी जो है वो अपनी सल्तनत में इंक्लूड करते हैं। So the areas included in this term, तो हिंदुस्तान वर्ड में जो एरियाज यहाँ पे यूज़ किए गए थे वो भी जो है बढ़ते रहते हैं। तो ओके, इसके बाद का जो कुछ का समय है जब दिल्ली सुल्तान जो है ऑल ओवर द इंडिया तक जो है उनका यहाँ पे रूल हो जाता है, राइट। तो जो है एट द एंड जो है वो पूरे उस पार्ट के लिए भी जो दिल्ली सुल्तान का पार्ट हुआ करता था, उनके कंट्रोल में हुआ करता था, तो उसके लिए जो है वो हिंदुस्तान वर्ड यहाँ पे यूज़ करते हैं इसके बाद वाले टाइम में। तो over the time Hindustan word का जो मीनिंग है वो यहाँ पे चेंज होता रहता है। आज हम पूरे इंडिया के लिए यूज़ करते हैं, राइट। बट अगर हम यहाँ पे बात करें तो इसमें जो है साउथ इंडिया को कभी भी इंक्लूड नहीं किया गया था मिडीवल पीरियड में, ओके, क्योंकि दिल्ली सुल्तान जो थे, राइट, उन्होंने तो है वो यहाँ पे पहुँचते ही नहीं है, साउथ इंडिया तक तो है वो पहुँचते ही नहीं है। तो साउथ इंडिया मीन जो है उनके एरिया में यहाँ पे नहीं इंक्लूडेड था, उनके जो है हम बोल सकते हैं कि उनकी सल्तनत में वो नहीं इंक्लूडेड था। तो जो है साउथ इंडिया के लिए जो है उन्होंने इंडिया या फिर हिंदुस्तान वर्ड कभी भी यूज़ नहीं किया था, okay. So on the other hand अगर हम सिक्सटीन सेंचुरी की बात करें तो बाबर ने जो है हिंदुस्तान वर्ड वर्ड का मीनिंग जो है कुछ और ही यहाँ पे बता दिया है। तो वो क्या करते हैं, वो ज्योग्राफी को डिस्क्राइब करने के लिए हिंदुस्तान वर्ड का यूज़ करते हैं। मीन जो इस सब कॉन्टिनेंट का जो इनहेबिटेंट्स है, यहाँ का फ्लोरा एंड फोना कल्चर जो हो गया, राइट, उसे डिस्क्राइब करने के लिए जो हिंदुस्तान वर्ड का वो यूज़ करते हैं, राइट। तो इस तरह से जो मीनिंग थे वो चेंज होते रहते हैं over the time. So this was somewhat similar to the way the 14th century poet Amir Khusro used the word Hind. तो यहाँ पे जो है अमीर खुसरो ने भी जो है 14th century में एक वर्ड यहाँ पे यूज किया था, वो था हिंद, राइट। तो हिंद वर्ड का जो है वो यूज करते हैं ज्योग्राफी को डिस्क्राइब करने के लिए, okay. So while the idea of geographical and the culture and uh, entity like the India did exist, the term Hindustan did not carry the political and the national meanings which we associate with it today. तो अगर हम आज बात करें इंडिया या फिर हिंदुस्तान, तो इसके साथ जो है हमारे कुछ इमोशंस जुड़े हुए हैं, आ, कुछ पॉलिटिकल एंड नेशनल मीनिंग्स यहाँ पे जुड़े हुए हैं। तो हिंदुस्तान वर्ड जो है वो पहले भी यूज़ किया जाता था मिडीवल पीरियड में, बट ये जो पॉलिटिकल एंड जो नेशनल जो देशभक्ति वाला जो एक सेंस होती है, ये जो एक इमोशंस होते हैं वो उस समय में वहाँ पे नहीं जुड़े हुए थे। तो वो हिंदुस्तान वर्ड का कुछ और मीनिंग निकालते थे, मीन या फिर कोई पर्टिकुलर छोटी सी लैंड या फिर कोई एक सल्तनत को डिस्क्राइब करने के लिए कि उनका जो एक्सटेंट है वो कहाँ तक है, जस्ट जो है उसे डिस्क्राइब करने के लिए वो है जो है हिंदुस्तान बोला करते थे, राइट। मीन जो दिल्ली सल्तनत है, राइट, उस एरिया को जो है वो क्या बोलते थे, वो हिंदुस्तान बोला करते थे।
तो बाबर ने जो है इसे यहाँ पे हमारा जो सब कॉन्टिनेंट है उसकी ज्योग्राफी को डिस्क्राइब करने के लिए जो हिंदुस्तान वर्ड है वो यहाँ पे यूज़ किया है। सो, इसी की वजह से अब जो हिस्टोरियंस है उनके लिए प्रॉब्लम्स यहाँ पे क्रिएट होती हैं, तो उन्हें जो है काफ़ी केयरफुली इन वर्ड्स को समझना पड़ता है, क्योंकि जो है यहाँ पे कुछ वर्ड का मीनिंग है डिफरेंट टाइम में कुछ और हो सकता है। ओके, सो एक और एग्जांपल हम यहाँ पे ले सकते हैं। एक वर्ड है यहाँ पे फॉरेनर। तो आज हम यहाँ पे फॉरेनर वर्ड किस पर्सन के लिए यूज़ करते हैं? जो पर्सन यहाँ पे इंडियन नहीं है उस पर्सन को हम फॉरेनर बोलते हैं। But in the medieval period जो फॉरेनर वो पर्सन होता है एनी स्ट्रेंजर, कोई भी स्ट्रेंजर, मीन एक गाँव है यहाँ पे, राइट। सपोज यहाँ पे कोई पर्सन किसी दूसरे गाँव से आ गया है तो उस पर्सन को जो है ये गाँव के लोग क्या बोल देंगे, इसे जो है वो फॉरेनर बोलते थे। ओके, तो आज अगर हम यहाँ पे बात करें, अगर जो है एक गाँव से दूसरे गाँव में कोई लोग जाते तो उसे हम फॉरेनर नहीं बोलते हैं। ओके, तो आज जो है जो हिंदुस्तानी नहीं है, मीन जो इंडियन नहीं है पर्सन, उसे हम फॉरेनर बोलते हैं, बट मिडीवल पीरियड में इसका मीनिंग कुछ और था। Okay, So who appeared say in a given village someone who was not a part of that society or the culture, right? So in Hindi the term Pardesi might be used to describe such a person and in Persian the Ajnabi. Okay, तो हिंदी में परदेसी वर्ड यूज किया गया था एंड पर्सियन में अजनबी वर्ड जो है इस तरह के पर्सन के लिए यूज किया गया था। So a city dweller therefore might have regarded a forest dweller as a foreigner. तो सिटी ड्वेलर जो है वो फॉरेस्ट ड्वेलर को जो है फॉरेनर बोल देगा, बट टू पीजेंट्स जो कि सेम विलेज में यहाँ पे रह रहे हैं वो एक दूसरे के लिए फॉरेनर नहीं थे। हाउएवर जो है चाहे उनका जो रिलीजन है वो डिफरेंट हो, चाहे वो डिफरेंट बैकग्राउंड से बिलोंग करते हों। Okay, so now let's see about the historians and their sources. तो अब मिडीवल पीरियड में जो है हिस्टोरियंस कौन-कौन से सोर्सेज को यहाँ पे यूज किया करते थे। तो हिस्टोरियंस जो है ऑब्वियसली अलग-अलग तरह के सोर्सेज को यहाँ पे यूज करते हैं हमारे पास्ट को जानने के लिए। तो ये जो है सोर्सेज जो है वो डिपेंड करते हैं अपॉन द पीरियड। ओके, तो मिडीवल पीरियड के जो है सोर्सेज कुछ और थे, तो यहाँ पे एंशिएंट पीरियड के जो सोर्सेज हैं वो कुछ और यहाँ पे रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने जो है गुप्ता डायनेस्टी एंड हर्षवर्धन के बारे में पढ़ा था एंशिएंट पीरियड में। हमारा जो एंशिएंट क्लासिक्स की जो NCERT है उसमें हमने पढ़ा है। तो अगर आपको क्लास 6 की NCERT को कवर करना है तो उसकी प्लेलिस्ट यहाँ पे बनी हुई है, उसका डिस्क्रिप्शन जो है वो नीचे यहाँ पे दे रखा है, तो आप जो है उसे कवर कर सकते हो वहाँ से, राइट। तो Gupta dynasty and Harshavardhan rulers के बारे में हमने यहाँ पे पढ़ा था। उनके बारे में हमें कहाँ से पता चलता है? उनके बारे में हमें जो है प्रशस्ति से पता चलता है। ओके, हमने ये देखा था, ये हमारे लिए सोर्स बनते हैं जो प्रशस्ति होती हैं उनकी। तो प्रशस्ति क्या होती हैं ये भी हमने वहाँ पे देखा था, डिस्क्राइब किया था इसे भी। ये भी जो है एक तरह से लॉन्ग जो है इंस्क्रिप्शन ही होती हैं। प्रशस्ति जो होती हैं these are the long inscriptions and जिसमें जो है प्रेज की होती है किसी पर्टिकुलर राजा की। ओके, तो इनके बारे में हमने पढ़ा था। So in this book mean class seventh की जो बुक है उसमें हम बात करेंगे 700 से लेके 1750 CE अप्रॉक्सीमेटली जो है उसके पीरियड में। तो आप इसमें देखोगे कि जो सोर्सेज यहाँ पे मिडिवल पीरियड में हिस्टोरियंस यूज़ कर रहे हैं वो जो है यहाँ पे कंटिन्यूटी रहती है थोड़ी सी। मीन जो सोर्सेज यहाँ पे एंशिएंट पीरियड में यूज़ किए जा रहे थे वो मिडिवल पीरियड में भी कंटिन्यू रहते हैं। हाउएवर जो है कुछ सोर्सेज यहाँ पे चेंज भी होते हैं। तो वो कॉइन्स, इंस्क्रिप्शंस, आर्किटेक्चर या फिर जो टेक्सचुअल रिकॉर्ड्स होते हैं, राइट, उसके ऊपर अभी भी वो डिपेंड रहते हैं मिडिवल पीरियड में भी। तो इनका यूज जो है उन्होंने एंशिएंट पीरियड में भी किया था। But there is also a considerable discontinuity also. The number and the variety of textual records जो होते हैं, राइट, वो यहाँ पे जो है काफ़ी बढ़ जाते हैं। मिडिवल पीरियड में क्या होता है कि जो टेक्सचुअल रिकॉर्ड्स होते हैं, मीन जो रिटन फॉर्म में रिकॉर्ड्स होते हैं, वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो एंशिएंट पीरियड में जो है हमारे पास टेक्सचुअल रिकॉर्ड्स काफ़ी कम थे, वहाँ पे ओनली जो चीज़ें इन्हें मिलती थी उन्हीं को वो स्टडी किया करते थे। बट मिडीवल पीरियड में जो है टेक्सचुअल रिकॉर्ड्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो क्या होता है, they slowly displaced other type of available information. तो जो दूसरी अवेलेबल इंफॉर्मेशन हमारे पास होती है, जो चीज़ें होती हैं, उन्हें वो धीरे धीरे जो है वो एक तरह से डिस्प्लेस कर देते हैं। तो ऐसा क्यों होता है इस पीरियड में, मिडीवल पीरियड में जो टेक्सचुअल रिकॉर्ड्स हैं वो क्यों बढ़ जाते हैं? क्योंकि इस पीरियड में जो पेपर है वो काफ़ी चीप हो जाता है एंड वो वाइडली अवेलेबल था। अब जो लोग हैं वो पेपर का यहाँ पे यूज़ किया करते थे। पहले भी इंस्क्रिप्शंस हुआ करती थी, रिटन रिकॉर्ड्स थे, बट वहाँ पे पेपर नहीं था एंशिएंट पीरियड में। तो वो जो है कहाँ पे लिखा करते थे, जो बार्क्स होती हैं, राइट, जो बिर्च बार्क्स होती हैं उसके ऊपर वो यहाँ पे लिखा करते थे, पत्तियों के ऊपर जो है लिखा करते थे, जो समय के साथ जो है नष्ट भी हो जाते हैं वो सोर्सेज। तो यहाँ पे क्या होता है, अब पेपर इनके पास वाइडली अवेलेबल था, तो लोगों ने जो है होली टेक्स्ट को अब लिखना स्टार्ट कर दिया था, रूलर्स के जो क्रोनाइकल्स होते हैं उनके बारे में लिखना स्टार्ट कर दिया था, संतों की लेटर्स एंड टीचिंग्स के बारे में लिखना स्टार्ट कर दिया था, एंड पिटिशंस जो थी यहाँ पे उस समय में हुआ करती थी, जो जुडिशियल रिकॉर्ड्स हुआ करते थे वो राइट डाउन उन्होंने करने स्टार्ट कर दिए थे, एंड अकाउंट्स के रजिस्टर्स या फिर टैक्सेस के रजिस्टर जो होते वो इन लोगों ने बनाने स्टार्ट कर दिए थे। ओके, सो ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं, राइट, जो कि रिटर्न फॉर्म में होती हैं, तो वेल्दी लोगों ने जो है इन मैन्यूस्क्रिप्ट्स को जो है संभाल के रखा था। ये जो मिडिवल पीरियड की मैन्यूस्क्रिप्ट्स थी इन्हें जो है संभाल के रखते हैं। रूलर्स ने भी जो है इन्हें यहाँ पे संभाल के रखा था, मोनेस्ट्रीज में या फिर टेम्पल्स में इन्हें जो है संभाल के रखा गया था, जो हमारे लिए क्या बनते हैं, वो हमारे लिए एक सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन बनते हैं अगर हमें जो है हमारे, आ, हमारे एंशिएंट पास्ट के बारे में जानना है तो। ओके, सो बाद में जो है इन्हें लाइब्रेरीज में संभाल के रख दिया गया था, आर्चिव्स में जो है संभाल के रख दिया गया था।
सो ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं, ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं, ये हमें एक डिटेल्ड इंफॉर्मेशन देते हैं हिस्टोरियंस को, बट जो है इन्हें यूज़ करना डिफिकल्ट होता है। ये इसकी जो है लिमिटेशन है। बट ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स एंड डॉक्यूमेंट्स होते हैं हमें डिटेल इंफॉर्मेशन दे देते हैं, बट इन्हें यूज़ करना काफ़ी डिफिकल्ट होता है। ओके, क्योंकि उस समय में पेपर चाहे आ गया था बट प्रिंटिंग प्रेस नहीं थी। ओके, तो लोग क्या करते थे लिखने के लिए, मीन हैंड राइटिंग के थ्रू, मीन हैंड के थ्रू जो है इसे कॉपी किया करते थे। सो जो स्क्राइब्स होते हैं they copied manuscripts by the hand, उन्होंने मैन्यूस्क्रिप्ट्स को जो है कॉपी किया था by the hand. Okay, so manuscript copying in somewhat similar. So as scribes copied the manuscript, तो ये जो स्क्राइब्स हैं वो मैन्यूस्क्रिप्ट जो यहाँ पे लिखी होती थी उन्हें कॉपी किया करते थे। तो जब वो जो है कॉपी करते हैं तो लिखते समय जो है हो सकता है कोई उनसे गलती जो है हो जाए लिखते हुए, क्योंकि पर्सन ही है, एक, जो है एक जीवित पर्सन ही है, उससे गलती तो हो ही सकती है। तो यहाँ पे जो है स्मॉल चेंजेस हो जाते थे जब वो कॉपी करते थे किसी मैन्यूस्क्रिप्ट को, तो वहाँ पे जो है ऑब्वियसली लिखते समय कोई ना कोई चेंजेस वहाँ पे हो ही जाएँगे और वर्ड जो है वो इधर उधर कोई ना कोई हो जाएगा, कोई सेंटेंस जो है वो इधर उधर हो ही जाता है। तो ये जो डिफरेंसेस थे, जो छोटे छोटे जो डिफरेंसेस थे वो ओवर दी सेंचुरीज जो है वो बढ़ते रहते हैं। ओके, एंड क्या होता है, तो ये जो सेम टेक्स्ट है, एक कोई मैन्यूस्क्रिप्ट है, एक यहाँ पे ग्रंथ हम बोल सकते हैं, उसकी कई कॉपीज यहाँ पे बना दी गई थी। तो ऑब्वियसली एक कॉपी में जब लिखा गया है उसमें भी कोई चेंजेस हो गए होंगे, कोई ना कोई गलती तो होगी यहाँ पे, दूसरी कॉपी में भी कोई ना कोई गलती होगी। तो इस तरह से क्या होता है कि एक सेम टेक्स्ट जो है वो जो है उसकी कई कॉपीज बन जाती हैं जो कि उनसे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट भी हो जाती हैं। तो ये एक सीरियस प्रॉब्लम है। एंड जो ओरिजिनल मैन्यूस्क्रिप्ट होती है वो आज हमें जो है ऑथर की कोई ओरिजिनल मैन्यूस्क्रिप्ट होती है वो आज हमें जो है काफ़ी कम भी मिलती है, क्योंकि ओवर द ईयर ये ख़राब भी हो जाती हैं। ओके, सो जो हिस्टोरियंस हैं वो कॉपीज़ के ऊपर ही ज़्यादा डिपेंडेंट रहते हैं, जो कि बाद वाले स्क्राइब्स ने उन्हें कॉपी किया था। तो जो ओरिजिनल ग्रंथ है जिसे हम बोल सकते हैं या फिर ओरिजिनल टेक्स्ट जो है वो हमें जो है काफ़ी कम मिलता है, उसकी कॉपीज़ ही यहाँ पे अवेलेबल हैं ज़्यादा। तो ये एक सीरियस प्रॉब्लम है क्योंकि कॉपीज़ जो होती हैं उसे हैंड के थ्रू लिखा गया था एंड उसमें जो है काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। सो एज ए रिजल्ट जो हिस्टोरियंस हैं उन्हें जो है डिफरेंट वर्जन्स जो होते हैं इन मैन्यूस्क्रिप्ट्स के वो यहाँ पे पढ़ने पड़ते हैं, right. And on occasions author revise their chronicles at different times. तो कई बार जो क्या होता है ये जो ऑथर्स होते हैं वो अपनी क्रोनाइकल्स को रिवाइज भी करते हैं by the time. Okay, so ऐसा ही एक एग्जाम्पल है, फोर्टीन सेंचुरी के क्रोनाइकल थे जियाउद्दीन बरानी, उन्होंने क्रोनाइकल लिखा था 1356 में एंड 1356 के दो साल के बाद में जो है उसका एक और वर्जन इन्होंने बनाया था। तो दो two differ from each other, ये दोनों ही जो वर्जन्स हैं जो जियाउद्दीन बरानी ने यहाँ पे लिखे थे, ये दोनों ही जो टेक्स्ट है वो एक दूसरे से डिफरेंट हैं। ओके, बट जो है हिस्टोरियंस को यहाँ पे जो सेकंड वाली कॉपी है वो ही मिली थी, काफ़ी लंबे समय तक जो है वो पहली कॉपी को नहीं फाइंड कर पाए थे। ओके, वो लाइब्रेरी में जो है लॉस्ट हो चुकी थी, तो काफ़ी समय के बाद में उन्हें ये मिलती है। सो, ये तो हुई यहाँ पे वर्ड्स की बात या फिर सोर्सेज की बात कि सोर्सेज भी यहाँ पे चेंज हो गए थे। तो अब जो है सोशल एंड पॉलिटिकल ग्रुप्स भी यहाँ पे नए आ चुके थे। क्या होता है यहाँ पे कि कई सारी जो है डेवलपमेंट्स यहाँ पे हो रही थी over the period in 1000 years के बीच में, राइट। इन 1000 ईयर्स के बीच में जो है काफ़ी सारी डेवलपमेंट्स यहाँ पे हो रही थी। तो क्या होता है at different movement in this period नई टेक्नोलॉजीज जो होती हैं वो भी यहाँ पे आ चुकी थी, जैसे कि पर्सियन व्हील जो कि इरिगेशन में यहाँ पे यूज़ किया जाता है, या फिर जो स्पिनिंग व्हील है वीविंग के लिए उसे यहाँ पे यूज़ किया जाता है, या फिर जो फायर आर्म्स होती हैं ओके वो भी यहाँ पे यूज़ की जाती है। तो नई टेक्नोलॉजीज यहाँ पे आ रही थी मिडीवल पीरियड में। So this one is your Persian wheel and this one is your weaving wheel. Okay, तो ये जो टेक्नोलॉजी जो थी वो अब यहाँ पे आ चुकी थी। तो क्या होता है नए फूड एंड बेवरेजेस जो होते हैं, नए खाने जो होते हैं वो भी यहाँ पे आ रहे थे। Potatoes, corn, chillies, tea and coffee, right, वो भी यहाँ पे आ चुका था। तो क्या होता है ये सारे चेंजेस जो है हमारी कंट्री में किस तरह से होते हैं, क्या ऐसा क्या हो गया कि यहाँ पे जो सडनली इतने सारे चेंजेस आ रहे हैं? क्योंकि जैसे कि मैंने पहले ही आपको बताया था, हमारे जो है जो इंट्रोडक्शन वाला जो चैप्टर था, राइट, जो वीडियो थी उसमें मैंने आपको बताया था कि कुछ लोग जो थे, राइट, जो फॉरेनर्स होते हैं, फॉरेनर जो आज वाली बात कर रही हूँ, आज वाले वर्ड की बात कर रही हूँ, प्रेजेंट डे वाली, कि फॉरेन वर्ड हम किसके लिए यूज़ कर रहे हैं, जो दूसरी कंट्री से लोग हमारे यहाँ पे भारत में आ रहे थे। ओके, तो वो हमारे भारत में आते हैं, लोगों की मूवमेंट यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी थी। जब वो दूसरी कंट्री से हमारे भारत में आ जाती हैं तो उनकी वजह से हमें जो है नए फूड्स एंड बेवरेजेस के बारे में पता चलता है, नई टेक्नोलॉजीज के बारे में भी पता चलता है। ओके, एक दूसरे के साथ उनके जो आइडियाज़ होते हैं वो शेयर होना स्टार्ट हो जाते हैं। Okay, so that is why हम बोल सकते हैं this was a period of the economic, political, social and the cultural changes. Okay, and this was a period of the great mobility also. जो लोग थे वो लॉन्ग डिस्टेंसेस तक यहाँ पे ट्रैवल कर रहे थे, अपॉर्चुनिटी को भी सर्च करने के लिए वो ट्रैवल यहाँ पे कर रहे थे, क्योंकि हमारे सब कॉन्टिनेंट में काफ़ी ज़्यादा वेल्थ थी एंड लोगों के पास जो है अब पॉसिबिलिटीज़ भी थी कि जो है वो अपना किस्मत को जो है वो जगा भी सकते हैं यहाँ पे मेहनत करके। ओके, तो एक ग्रुप जो है वो इस पीरियड में, इस पीरियड में जो है वो काफ़ी फेमस होता है, वो उस ग्रुप का नेम है राजपूत, राइट। राजपूत जो है वो काफ़ी फेमस हो जाते हैं। तो राजपूत वर्ड जो है वो कहाँ से जो है डिराइव हुआ था? राजपुत्र, राजपुत्र वर्ड होता है वहां से ये डिराइव हुआ था। राजपुत्र क्या होता है? The son of the ruler, उसके लिए जो है ये वर्ड यूज किया जाता है। ओके, सो एट से लेके फोर्टीन सेंचुरी की अगर हम यहाँ पे बात करें, एट से लेके फोर्टीन सेंचुरी की अगर हम यहाँ पे बात करें, so the term was applied more generally to a body of the warriors. तो राजपूत वर्ड जो है वो एट से लेके फोर्टीन सेंचुरी के के बीच में जो है किस पर्सन के लिए यूज किया जाता था? जो वॉरियर्स होते हैं या युद्ध करते हैं लोग, उनके लिए राजपूत वर्ड जो है वो यूज किया जाता है। ओके, जो कि अपने आप को क्षत्रिय कास्ट स्टेटस के बुलाते हैं। ओके, तो इसमें ऐसा नहीं है कि ओनली रूलर्स या फिर जो चीफ होते हैं वही आएँगे, इसमें सोल्जर्स या फिर जो कमांडर्स होते हैं उन्हें भी इंक्लूड किया जाता है। आर्मीज के जो कमांडर्स वगैरह होते हैं वो भी इन्हें उस उसमें आते हैं, इसी कैटेगरी में आते हैं राजपूत में। ओके, उनका एक प्रॉपर कोड ऑफ कंडक्ट होता है, एक्सट्रीम वेलोर उनके पास हिम्मत होती है, लॉयल्टी होती है। दीज वर दी क्वालिटीज़ जो है वो राजपूत की होती हैं। एंड ये क्वालिटीज़ यहाँ पे पोएट्स ने बताई हुई है, जो गाथा गीत जो है इनकी वीर गाथाएँ यहाँ पे लिखी हुई हैं पोएट्स ने, तो उस उन पोएम्स में हमें जो है ये क्वालिटीज़ देखने को मिलती हैं इन राजपूत की। ओके, सो अब क्या होता है, अदर ग्रुप जो कुछ और ग्रुप्स यहाँ पे जो है काफ़ी फेमस हो रहे थे, एक तो यहाँ पे राजपूत हो गए, तो दूसरे थे यहाँ पे मराठास, सिख, जाट्स, अहोम्स, कायस्थास हो गए। कायस्थास कौन थे? ये एक स्क्राइब्स जो होते हैं जो कि लिखते हैं, नोट डाउन करते हैं, किसी मैन्युस्क्रिप्ट को कॉपी करते हैं। Okay, these are the scribes हो गए, या फिर जो सेक्रेटरीज हो गए वो कायस्थास थे। Okay, they also use the opportunities of the age to become political important, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज थी तो उन्होंने जो है इन अपॉर्चुनिटीज को जो है ग्रैब किया कि वो पॉलिटिकली इम्पोर्टेंट हो जाए इस समय में। मराठा, सिख, जाट्स, अहोम्स काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे जो है वो पॉलिटिकली इम्पोर्टेंट बन जाते हैं, राइट। सो दूसरी तरफ यहाँ पे अब फॉरेस्ट जो थे, जंगलों को भी क्लियर किया जा रहा था, एग्रीकल्चर को भी एक्सटेंड किया जा रहा था। A change faster and more complete in some areas than in the others. तो किसी जगह पे जो है ये चेंजेस जो है वो काफ़ी फास्ट वे में हो रहे थे, हाउएवर दूसरे एरियाज में जो है किसी जगह पे इतने सारे चेंजेस नहीं हो रहे थे। Okay, so changes in their habitat forced many forest dweller to migrate. अब क्या होता है कि जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स थे, जो लोग फॉरेस्ट में यहाँ पे रहा करते थे, तो उनके हैबिटेट भी जो है वो यहाँ पे चेंजेस हो जाते हैं। डेट इज़ वाई अब जो है वो फॉरेस्ट में नहीं रहते हैं, वो भी माइग्रेट कर देते हैं। तो कुछ लोग अब लैंड को भी जोतना स्टार्ट कर देते हैं, जैसे टिलिंग करना, एंड वो जो है पीजेंट्स बन जाते हैं। तो इन फॉरेस्ट ड्वेलर्स की जो लाइफ है वो अब चेंज हो रही थी। ओके, तो ये नए पीजेंट ग्रुप्स बन जाते हैं। तो अब ये नए पीजेंट ग्रुप जो है वो रीजनल मार्केट्स को भी जो है प्रभावित करना स्टार्ट कर देते हैं, या फिर चीफ को, प्रीस्ट को, मोनेस्ट्रीज एंड टेम्पल्स को भी जो है ये प्रभावित करना स्टार्ट कर देते हैं। ये जो है एक लार्ज कॉम्प्लेक्स सोसाइटीज जो होती हैं उसका पार्ट बन जाते हैं, ये जो फॉरेस्ट ड्वेलर हुआ करते थे।
ओके, तो जब वो जो है एक लार्ज कॉम्प्लेक्स सोसाइटी का पार्ट बन गए हैं तो उन्हें अब टैक्सेस भी पे करने पड़ते थे एंड गुड्स एंड सर्विसेज जो होती हैं वो लोकल लॉर्ड्स को भी देनी पड़ती थी। तो क्या होता है एज ए रिजल्ट काफ़ी सारी इकोनॉमिक एंड सोशल डिफरेंसेस जो हैं वो पीजेंट्स के बीच में ही यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। ओके, क्योंकि किसी पीजेंट के पास जो है ज़्यादा प्रोडक्टिव लैंड थी, उसके पास जो है कैटल भी हुआ करती थी। ओके, एंड कुछ जो है अपनी एग्रीकल्चरल एक्टिविटी के साथ जो है आ, कुछ और यहाँ पे कैटल वाले काम भी किया करते थे। तो इस तरह से जो है कुछ काफ़ी सारे इनके बीच में डिफरेंसेस भी आ जाते हैं। तो हम ये बोल सकते हैं कि हमारी सोसाइटी में अब जो है सोशल डिफरेंसेस जो होते हैं, राइट, वो क्रिएट होने स्टार्ट हो चुके थे इस समय में। Okay, so as society became more differentiated, जो लोग थे वो जो है अब जातिस में ग्रुप हो जाते हैं, उनकी ग्रुपिंग्स बननी स्टार्ट हो जाती हैं, जातिस बननी स्टार्ट हो जाती हैं, सब कास्ट यहाँ पे बननी स्टार्ट हो जाती हैं एंड अपने बैकग्राउंड एंड अपने ऑक्यूपेशन के बेसिस पे जो है अपने आप को जो है रैंक करना स्टार्ट कर देते हैं सोसाइटी में कि हम जो है ज़्यादा ऊँचे हैं। ओके, सो हाउएवर ये जो रैंक्स थे इन्हें जो है परमानेंटली फिक्स नहीं किया गया था, तो ये जो है वेरी करते थे according to the power, influence and the resources controlled by the members of the जाति। तो जाति टू जाति जो है अलग अलग कास्ट के अकॉर्डिंग जो है ये इनके रैंक्स जो थे वो फिक्स किए गए थे। ओके, सो हैबिटेट के बारे में हमने यहाँ पे देखा था, फॉरेस्ट ड्वेलर्स जो थे राइट, उनका हैबिटेट जो है वो यहाँ पे चेंज हो जाता है। तो हैबिटेट का क्या मीनिंग है ये भी बुक में यहाँ पे दे रखा है। तो इतनी छोटी छोटी जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे कवर की हुई हैं NCERTs में, राइट। सो दैट इज़ मैं मैं यहाँ पे बोलती हूँ कि ये जो NCERTs हैं, अगर आपको UPSC की, स्टेट पीएससी की या फिर कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है तो आपको NCERTs जो है वो मस्ट है, राइट, मस्ट है, वो आपको करनी ही चाहिए। ओके, चाहे एक बार आप पढ़िए बट अच्छे से इसे पढ़ के आप अपने बेसिक्स क्लियर कर लिए, देन आपके लिए जो है आगे वाला जो एक सफ़र होगा वो काफ़ी इजी रहेगा। ओके, सो हैबिटेट जो है उसका मीनिंग ये इन्होंने बताया हुआ है, it refers to the environment and the region, कि एक ऐसा इन्वायरमेंट, एक ऐसा रीजन जो होता है and the social and economic lifestyle जो होता है किसी पर्टिकुलर रेजिडेंट का, उसे हम हैबिटेट बोल देते हैं। तो इन अ सिंगल वर्ड हम ये बोल सकते हैं कि उनका जो लाइफस्टाइल है, ओके, उनका जो लाइफस्टाइल है वो यहाँ पे चेंज हो चुका था, राइट। सो हम जातिस की बात कर रहे थे, जातिस बन जाती हैं सोसाइटी में। जब जातिस बन जाती हैं तो वो अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस जो हैं वो बना देते हैं अपने मेंबर्स को एक तरह से मैनेज करने के लिए। ओके, सो क्या होता है, ये जो रूल्स एंड रेगुलेशंस थे अब जो है इन्हें इन्फोर्स भी करना होता था। तो असेंबली के जो है जो मेन एल्डर्स हुआ करते थे वो इन्हें इन्हें जो है इन्फोर्स किया करते थे। एंड कई बार जाति पंचायत भी जो है वो यहाँ पे बनाई हुई थी एंड वो डिस्क्राइब भी किया करती थी इन रूल्स एंड रेगुलेशन को। ओके, But jatis were also required to follow the rules of the villages. However यहाँ पे विलेजेस में कई सारी जातिज थी, तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे जातिज का ही रूल चलेगा, विलेजेस के भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हुआ करते थे, तो इन जातिज को उस विलेजेस के रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ता था। तो अब इन, अब इन विलेजेस को कौन गवर्न करता था? विल, पूरे विलेज को, पूरे गांव को जो है देखने के लिए चीफ यहाँ पे हुआ करते थे, चीफटेन यहाँ पे हुआ करते थे। Okay, so together they were only one small unit of a state. तो ये जो विलेजेस हुआ करती थी, ये जो है एक छोटी सी यूनिट हुआ करती थी पूरे स्टेट में, right. So we'll continue with the same chapter in our next video. Chapter number 1 को ही जो है कंटिन्यू करेंगे एंड देखेंगे कि और कौन-कौन से चेंजेस हमारी सोसाइटी में आ रहे थे, राइट। सो अगर आपको मेरा कोर्स पसंद आया तो इसे शेयर करना ना भूलें and don't forget to subscribe my channel and don't forget to press the bell icon so that you can get the notification whenever I upload a new video. Thank you so much. Have a nice day. Bye bye.